Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में देखेंगे हम reasoning के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और एग्जाम में भी पूछे गए हैं। यूपी ट्रिपल एस सी 2016 में पूछा गया क्वेश्चन, ठीक है। वैसे तो मैं सभी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे हुए लेके आता हूं, कभी कभी मैं यहाँ पे लिख के आपको दिखा देता हूं, कभी कभी नहीं लिखता, लेकिन होते सभी एग्जाम से रिलेटेड हैं, एग्जाम में पूछे हुए। अब देखिए यहाँ पे इसका आंसर पूछ रहा है, यानी कि एक्स का मान क्या आएगा, ठीक है। चलिए पांच सात तीन बीस तीस दस पिचानवे एक सौ पैंतालीस और एक्स। थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे क्योंकि reasoning में क्या होता है, लॉजिकली क्वेश्चन होते हैं, लॉजिक बनते हैं reasoning में, ठीक है। अगर लॉजिक आपने पकड़ लिया तो समझ लीजिए क्वेश्चन बन गया। जैसे कि पांच से सात हुआ तो पांच में आपने दो जोड़ा तो सात हो गया, ठीक है। फिर पांच से तीन हो गया तो पांच में आपने पांच में से दो घटाया तो तीन हो गया, यानी कि एक बार जोड़ा और एक बार घटाया। ऐसे ही यहां पे देखिए बीस में दस जोड़ा, दस जोड़ा तो तीस हो गया, और दस ही क्या करेंगे, दस ही घटा देंगे। भैया बीस में दस जोड़ेंगे तीस, और बीस में से दस घटा देंगे तो दस मिल गया। यानी कि पहले देखिए यहाँ पे दो जोड़ा था और दो घटाया, दस जोड़ा दस घटाया। अब देखिए पिचानवे में कितना जोड़ेंगे कि 145 हो जाएगा। आप पिचानवे में 50 जोड़ दीजिए 145, और 50 ही फिर क्या करेंगे, घटा देंगे, 50 को ही घटा देंगे। तो पिचानवे में से आप घटा देंगे 50, तो यहां कितना आ जाएगा, यहां आ जाएगा 45। एक्स का मान 45 आ जाएगा। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब। आसानी से समझ में आ रहा होगा। दो जोड़ा दो घटाया, दस जोड़ा दस घटाया, पचास जोड़ा तो पचासी घटाया, ठीक है। जोड़ के दूसरी संख्या मिलेगी, घटा के तीसरी, जोड़ के दूसरी घटा के तीसरी, जोड़ के दूसरी और घटा के तीसरी संख्या आपको मिल जाएगी। क्लियर हुआ? चलिए अब देखेंगे हम अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दस नौ बारह छह एक्स तीन एक छह दो, यानी कि बीच में एक्स है, बीच में क्वेश्चन मार्क है, बीच की संख्या पता करनी है क्या। ये उत्तराखंड वीडियो 2016 का आया हुआ क्वेश्चन, ठीक है। अब मुझे ऐसा तो कहीं नहीं नजर आ रहा कि किसी तरफ में बड़ी संख्या हो तो उस तरफ कर लूं या छोटी संख्या किधर हो, ऐसा नहीं दिखाई दे रहा यहाँ पे। तो क्या कर सकते हैं आप, देखिए अगर मैं नीचे की तरफ चलूं, दस और छह सोलह, सोलह में एक जोड़ दूंगा तो सत्रह, बारह और तीन पंद्रह, पंद्रह में दो जोड़ दूंगा तो सत्रह, यानी कि इस कॉलम का योग सत्रह आया, इसका भी सत्रह आया, तो इसका भी सत्रह ही आना चाहिए। तो नौ और छह पंद्रह, पंद्रह में मैं कितना जोड़ दूंगा सत्रह हो जाएगा। आप कहेंगे सर दो जोड़ दो, दो जोड़ देंगे तो सत्रह हो जाएगा, तो x का मान दो हो जाएगा, लेकिन दो ऑप्शन में भी तो होना चाहिए, बी ऑप्शन में है, तो ये आपका बिल्कुल सही जवाब। प्रश्न को पहचानना सीख गए आप, लॉजिक को पकड़ना सीख गए, तो तुरंत आंसर बनेगा आपका। क्लियर है? चलिए अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है चार तेरह एक सौ तिरपन एक ग्यारह एक सौ बीस दो छह क्वेश्चन मार्क। तो इस प्रश्न में जब मैंने देखा कि नीचे की तरफ बड़ी संख्या दी गई है तो प्रश्न को नीचे की तरफ ही सॉल्व करना है। ये बात मैं आपको बार बार बताता हूं कि बड़ी संख्या जिस तरफ हो क्वेश्चन को आप उसी तरफ सॉल्व करें। तो यानी कि चार और तेरह से एक सौ तिरपन अगर मैं बना पाता हूं, अगर मैं दोनों का इनका मल्टीप्लाई भी कर देता हूं तो मैं तेरह चौके बावन तक ही पहुंच पाऊंगा, एक सौ तिरपन तक नहीं। तो मल्टीप्लाई से तो नहीं पहुंच पा रहे, तो हमें स्क्वायर करके देखना होगा, स्क्वायर करके पहुंचना चाहिए। तो मैं पहले तेरह का स्क्वायर करता हूं। अगर मैं तेरह का स्क्वायर करूंगा इस तेरह का तो कितना होता है, वन सिक्सटी नाइन होता है। मैं तो एक सौ तिरपन से आगे निकल गया, तेरह का स्क्वायर करके एक सौ तिरपन से आगे निकल गया भाई, एक सौ तिरपन से आगे निकल गया ना। मुझे फिर क्या करना है, चार का स्क्वायर। चार का स्क्वायर कितना होता है भाई, सोलह। भाई मैं एक सौ तिरपन से आगे निकल गया था, मुझे तो पीछे आना ना एक सौ तिरपन पे, तो माइनस करना पड़ेगा चार का स्क्वायर मुझे। तो नौ में से छह जाएगा तीन और सोलह में से एक जाएगा तो पंद्रह, यानी कि एक सौ तिरपन मिला कि नहीं मिला, बिल्कुल मिल गया। वैसे ही यहां पे करो पहले ग्यारह का स्क्वायर, ग्यारह का स्क्वायर करो एक सौ इक्कीस होता है, ठीक है। फिर एक का स्क्वायर करो, एक का स्क्वायर एक, तो एक सौ बीस में से माइनस कर दो एक, तो एक सौ बीस बचेगा, ये रहा। अब आपके पास पहले छह का स्क्वायर करो जो कि छत्तीस होता है, फिर दो का स्क्वायर करो चार होता है, छत्तीस में से माइनस करो चार, बचेगा कितना, बत्तीस। यही आपका सही जवाब है, पहला ऑप्शन। आ गया सभी को समझ में। चलिए अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन में देखेंगे, क्वेश्चन में यहां पे नीचे बटे में संख्या दी गई है, ठीक है। तो आपको करना क्या है, नीचे बटे में संख्या दी गई है तो एक हिंट तो ये मिल गया कि हमें नीचे की तरफ ही क्वेश्चन सॉल्व करके लेके आना है। देखिए आठ में से, ध्यान रखना, आठ में से अगर मैं माइनस कर दूंगा छह तो कितना बचेगा भैया, दो, ठीक है। आठ में से माइनस कर दूंगा छह तो कितना बचेगा मेरे पास, दो बचेगा, ठीक है। इस दो में ये वाला दो जोड़ देंगे तो चार हो गया। ऐसे ही बारह में से माइनस कर दूंगा पांच तो सात बचेगा, और सात में आठ जोड़ दूंगा तो पंद्रह। ऐसे ही तेरह में से माइनस कर दूंगा दस तो तीन बचेगा, तो तीन में ये वाली संख्या जोड़ूंगा तो मुझे अठारह मिल जाएगा। तो तीन में कितना जोड़ूं कि अठारह मिल जाए, आप बोलेंगे सर तीन में पंद्रह जोड़ दो अठारह मिल जाएगा। पंद्रह जोड़ना है तो एक्स का मान आपका पंद्रह हो गया, जो कि बी ऑप्शन में दे रखा है। हमारे क्वेश्चन का आंसर मिल गया। क्लियर है सभी को। चलिए अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है तीन है तीन सौ सत्तर है सात, यानी कि बीच में बहुत बड़ी संख्या है तीन सौ सत्तर, यहां पे भी बीच में बड़ी संख्या और यहां पे भी बीच में बड़ी संख्या है। तो बीच में बड़ी संख्या है तो हिंट यही मिलेगा कि हमें बीच वाली संख्या बनानी है, ठीक है। तो ये बीच वाली संख्या मुझे तीन से और सात से बनानी होगी तीन सौ सत्तर, ठीक है। तो मैं क्या करूं इसमें, स्क्वायर करके तो पहुंचूंगा नहीं भाई, सात का स्क्वायर उनचास होता है, तीन का स्क्वायर नौ, तो उनचास में अगर नौ भी जोड़ दूंगा तो यहां तो तीन सौ सत्तर तक नहीं पहुंच पाऊंगा ना। तो मुझे दोनों का क्यू करना होगा, क्यू करूंगा तो तीन का क्यू करूं पहले, तीन का क्यू करूंगा सत्ताईस, ठीक है, प्लस सात का क्यू करूंगा तीन सौ तैंतालीस होता है, सत्ताईस और तीन सौ तैतालीस, अगर मैं दोनों को जोड़ूंगा तो कितना हो जाएगा, सात और तीन दस, दस का जीरो कैरी का वन, दो और तीन छह कैरी का वन सात हो जाएगा और ये तीन आ गया तो तीन सौ सत्तर हो गया, दोनों का एडिशन तीन सौ सत्तर बन गया। बिल्कुल वैसे यहां पे करो दोनों का क्यूब, स्क्वायर नहीं क्यूब, तो दो का क्यूब करो भैया आठ होगा, छह का क्यूब करो, छह का क्यूब करो दो सौ सोलह हो जाएगा, ठीक है, छह का क्यूब दो सौ सोलह हो गया, जोड़ लो आठ और दो सौ सोलह कितना हो गया, दो सौ चौबीस हो गया, दो सौ चौबीस दिया गया है आपको। यहां पे भी करो क्यूब और यहां पे भी करो क्यूब, ठीक है, एक का क्यूब करेंगे एक ही रहेगा, प्लस अब सात सौ तीस कैसे आएगा, किस संख्या का क्यूब करूं मैं, तो x की जगह कोई संख्या लूंगा नौ, नौ का क्यूब करूंगा भैया, नौ का क्यूब करूंगा तो कितना होता है, नौ का क्यूब होता है सात सौ उनतीस, यानी एक का क्यूब एक और नौ का क्यूब सात सौ उनतीस, दोनों को जोड़ दो इनको, ये हो जाएगा सात सौ तीस, ठीक है, सात सौ तीस हो जाएगा। तो यहां पे कौन सी संख्या आ जाएगी भाई, यहां x की जगह कौन सी संख्या लेंगे हम, नौ, नौ का क्यूब करेंगे, ठीक है, यानी कि सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो गया। चलिए अब देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, सर्कल है, सर्कल में संख्याएं आमने सामने दी गई हैं, ठीक है, जैसे आमने सामने का मतलब नौ के सामने इक्कीस है, छह के सामने एक्स है, सात के सामने चौदह है। तो देखिए कैसे बनाएंगे इसका रिलेशन मैं आपको बता देता हूं। नौ के सामने आपका इक्कीस है, नौ के सामने इक्कीस है, नौ से इक्कीस कैसे बनेगा, अगर आप नौ का मल्टीप्लाई दो करेंगे तो अठारह और उसमें जोड़ देंगे आप तीन तो इक्कीस बन जाएगा, इक्कीस बन गया, मल्टीप्लाई टू प्लस थ्री। अब देखिए सात के सामने चौदह है तो सात का भी गुना दो से करो, चौदह, यहां तीन जोड़ा तो यहां भी तीन जोड़ो तो सत्रह हो गया, और सात के सामने सत्रह ही तो है। चार के सामने ग्यारह है तो यहां पे भी चार का गुना दो से करो आठ, और तीन जोड़ दो तो कितना ग्यारह। अब क्या है, छह के सामने एक्स है तो यहां पे भी छह का गुना दो से करेंगे बारह और तीन जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा पंद्रह। ये आपका आंसर हो गया सी ऑप्शन। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसे लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।